नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल Lokendra ji ki Remedies में। दोस्तों, आशा करता हूँ आप खुश होंगे और कहीं कोई दिक्कत है तो उसके लिए मैं आपको इसमें एक छोटा सा और सिंपल उपाय बताने वाला हूँ। आज उपाय में अक्सर देखा जाता है हमारे परिवार में, समाज में, चारों तरफ एक चीज बहुत तेजी से फैल रही है, वो है वैमनस्यता। लोगों में आपस में प्रेम भाव की जगह ईर्ष्या द्वेष ने स्थान प्राप्त कर लिया है और इस ईर्ष्या और द्वेष के चलते कितने घनिष्ठ संबंध हैं वहां भी दुश्मनी पैदा हो जाती है। दोस्तों, अब इस दुश्मनी का कितनी बार तो कोई कारण होता है और कितनी बार अकारण ही ये पैदा हो जाती है। कारण अगर आपके बीच में कोई मन मुटाव हुआ, लड़ाई झगड़ा हुआ, तो अगर दुश्मनी हो जाती है तो समझ में आता है, लेकिन कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ, मन मुटाव नहीं हुआ, उसके बावजूद भी गाढ़ संबंध होते हुए और धीरे धीरे वो संबंध अलग होने लग जाते हैं और एक दूसरे के साथ वो दुश्मनी का रूप ले लेते हैं, एक दूसरे के शत्रु बन जाते हैं, जानलेवा शत्रु बन जाते हैं, एक दूसरे को किसी भी ढंग से मौका मिले तो नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो ये जो शत्रु वाला मैटर है ये आजकल बहुत जगह देखने मिलता है। अब अगर इनसे लड़ाई झगड़ा किया जाए तो, तो संभव नहीं है, उससे तो और बड़े नुकसान होंगे। तो ये दुश्मनी खत्म हो जाए उसके लिए एक छोटा सा सिंपल उपाय मैं इसमें लाया हूं। अगर दुश्मन बहुत ही शक्तिशाली है तब तो आप उसका ऐसे भी सामना नहीं कर सकते और वो आपको हर तरह से क्षति पहुंचाने की कोशिश करता रहता है और पहुंचाता भी है और आप उसको सहन करते हैं। ऐसी सिचुएशन में आप उसका सामना नहीं कर सकते, कोर्ट कचहरी में भी उसका आप सामना नहीं कर सकते, पुलिस स्टेशन में भी आप उसका सामना नहीं कर सकते, तो तब आप क्या करेंगे ऐसी सिचुएशन के अंदर? तो दोस्तों, आपको मेरा ये उपाय करना है और आपको उस शत्रु से आपको नजात मिल जाएगी। दोस्तों, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिंपल उपाय है। आपको एक कोरा कागज लेना है, लाइन बिना का, जो कंप्यूटराइज्ड और ये जेरोक्स पेपर के लिए जो पेपर आते हैं, उसमें से एक कागज़ लेना है आपको और उसको अच्छी तरह से उसके टुकड़े कर लेने हैं। आपको उस कागज़ के टुकड़े पे शत्रु का नाम लिखना है। अगर शत्रु का नाम आपको पता नहीं है या फिर आपका शत्रु कौन है ये भी नहीं आप जानते हैं, तब आपको क्या करना होगा, उस कागज के टुकड़े पे शत्रु लिख देना है। शत्रु लिख के आपको अपने घर के मेन दरवाजे की देहरी पे उस कागज को रख के आपको नौ जूते जोर जोर से उसको मारने हैं। आपके ध्यान में ये रहे कि आप उस शत्रु को पकड़ के उसको जूते से मार रहे हैं। बस दोस्तों, ये काम आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच दिन करना है। पाँच दिन में आपका रिजल्ट आ जाएगा। शत्रु छुपा हो या सामने हो या पहचानते हो, आप जानते भी नहीं हैं कि शत्रु कहाँ है, कौन है, चाहे वो कहीं भी छुपा होगा, आप पहले दिन से इसको शुरू करेंगे उपाय को, वहाँ शत्रु को असर दिखने लग जाएगी। तो दोस्तों, आपको उस शत्रु से निजात मिल जाएगी और आपका ध्यान आपके काम में और आपके दिमाग में जो भी डिस्टरबेंस हैं वो सारे खत्म हो जाएंगे और आपका जीवन फिर से रूटीन में चलने लग जाएगा। उस शत्रु से जो आपको दिक्कतें हो रही थी वो सारी दिक्कतें खत्म हो जाएंगी। या तो वो शत्रु आके आपके हाथ जोड़ लेगा, आपके सामने नतमस्तक हो जाएगा, या फिर धीरे धीरे उसकी शक्ति खत्म हो जाएगी, वो किसी लायक रहेगा ही नहीं। आपको नुकसान पहुंचाने की उसकी ताकत खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब अवश्य करना और बेल बटन दबाना नहीं भूलना, जिससे मेरी आने वाली वीडियो आसानी से आपको प्राप्त हो सके। नमस्कार।